आप लोग ने ओसकर अवार्ड के बारे में सुना होगा ओसकर पुरुसकार के बारे में तिरफल आर मुवी भी आप लोग ने देखी होगी राजा मौली की और आप देखेंगे कि उसका एक गाना है सौंग है नाटू नाटू इसे ओसकर फुरुसकार मिला है और ओर्जिनल सौंग केटिगरी में ये अवोर्ड दिया गया है और आप लोग कुछ पिक्चर्स भी देख रहे होंगे राजा मौली साहब आप लोगों कोई दिखाई दे रहे होंगे और इस गाने के लिए बात करा हों और काफी आप देखे सुपर हिट रही है ये मूवी और अच्छी कमाई भी की है इस मूवी ने साउथ की मूवी है ठीक है तो आज हम लोग ऑसकर अवोर्ड के बारे में एक सामान जानकारी देख लेते हैं अभी तक जिन भारतियों को दिया गया है उन भारतियों के बा और मेयर और उनके तीन गेस्ट्स एक्टर कॉन्रेड नागेल डारेक्टर फेड निवलो और एक थे प्रीडूसर फीड वीट सौन ने फिल्मी इंडरस्टी को फायदा पहुंचाने के लिए एक सांगठन बनाने पर विचार किया और एस एवजिना के बारे में उन्होंने स 1927 किये और 1927 को लॉस एंजल्स के एंबैस्डर होटल में इस पर चर्चा के लिए एक डिनर पार्टी रखी जाती है और इसमें 36 लोग सामिल हुए थे और यहीं पर संगठन बनाने की फिस्ताव पर चर्चा होती है और इस डिनर पार्टी में जॉर्ज कोहेंड जैसे मेयर डॉग लकस फियर बेंकस बेंकसर कैडरिक गिंबस और आप देखें मेरी पिकफोर्ड जैसे लस्किये सैसिल एर्विंग थालवर्ग वी डिमले सिद ग्राव में जैसी नामी हस्तियां इसमें सामिल हुई इस डिनर पार्टी में और सभी ने एक सोर में इस पिस्ताव का समर कारिकारियों की चुनाव होता है और इस तरह से आप देखेंगे कि इस संगठन का निर्माण होता है 11 मई 1923 को बिल्ट मोर होटल में इस अकेडमी को राज्य ने एक एंजियो के तौर पर अनुमती देती है और इसकी खुसी में एक पार्टी का आयोजन भी किया गया और इस 230 गेस्ट ने एकडमी की मेंबर्शिप ली और इसके लिए आप देखेंगे 100 डॉलर की फीस दी थी और थॉमस एडिशन को उसी रात अकेडमी की तरफ से पहली मानत सदस्ता से भी संबानित किया गया था और संगठन में सुरू में सुरू में एक्टर डारेक्टर राइटर और टैक्निसियंस की ब्रांच भी बनाई गई थी और इस तरह से आप देखेंगे कि इसकी इस्तापना हो जाती है फिर बात आती है पहला आवोर्ड की तो एकडमी बनने के बाद सबसे पहला अकेडमी आवोर्ड सेरीमनी हॉलीबुड रूज बैल 2 होटल में आयुजित हु और आप देखेंगे 1929 में 15 कलाकारों को ये अवोर्ड दिया गया था इसमें आप देखेंगे इनमें 1927-28 तक बनी जो फिल्में थी न उन्हें सामिल किया गया था और पहले इसका क्रेज इतना नहीं था लेकिन आप देखते हैं कि जितना अब है और पहले एकडमी आवोर् तो बढ़ गया इसका औसकर में फिल्में कैसे चुनी जाती है ये बाद भी आती है तो कहते हैं कि पहला इसमें सर्थ यह है कि ऑफिस्टियल वेफसाइट के इंसार कोई भी मोशन फिल्म जो अमेरिका की 6 मेट्रोपॉलिटिन सिटी इसमें आप देखेंगे लॉच्स एंज सहरों में और वही फिल्म जो इन सहरों में से किसी एक में दिखाई जा रही है वही फिल्म ऑसकर की रेस में सामिल होगी जो 40 मिनिट से बड़ी होनी चाहिए इसके लिए दूसरी साथ क्या रखी की है 40 मिनिट से बड़ी फिल्म होना चाहिए उसी को ऑसकर फुरुसकार मिले फिलम में उसी साल एक जनवरी से लेकर 31 सम्बर की बीच में रिलीज होनी चाहिए वो मूबी और एक ही थेटर में फिलम कम से कम 7 दिनों तक लगातार चली चाहिए और आप देखेंगे 7 दिनों तक चलेगी तो मूबी में कुछ तो दम होगी तभी तोसको पुरुस्कार और Oscar Award में क्या मिलता है, MI ने भी रखता है, तो Academy Award और Merit को Oscar Award की नाम से भी जानते हैं, और इसमें जो ट्राफी मिलती है हुए धातू से बनी होती है, और इस मूर्ती पर गोल्ड की लेयर रहती है, और इसका ट्राफी 13.5 इंच यानि की आप देखेंगे 34 सेंटीमीटर लंबी होती है, और इसका बेट 8.5 पाउंड यानि की आप देखेंगे 3.85 किलो का होता है, और इस ट्राफी में एक युद्धा की अक्ति होती जैसी 8 टेकुने में बनाये गया है, और यह ही युद्धा त तलवार लेकर 5 तिलियों की एक फिलेम रील पर खड़ा होता है, और 5 तिलियां आप देखेंगे एक्टर, डारेक्टर, राइटर, पिड्यूसर और टेक्नी सीएंस का पितिनी दित करती है, और इससे आप लोग देख भी रहे होंगे, देख लिए जिसकी बात हो रही है, ठ कोई पैसा नहीं मिलता है, यह भी आप लोग याद रखेंगा, तो आप देखेंगे कि ऑसकर अवार्ड में सिर्फ एक ट्राफी मिलती है, इसमें किसी तरह का कैस प्राइज नहीं मिलता है, हाला कि अवार्ड जीतने बाले कलाकारी की मार्केट बैली उबढ़ जाती है, और अवार्ड की कीमत माइने नहीं रखती है, अवार्ड मिलना है, यह बड़ी बात होती है, अभी तक अगर आप अगर देखें तो कुछ लोगों को और दिया गया है, पांच भार्टियों ने अलग-लग सेडियों में जीते हैं ऑसकर अवार्ड, ठीक है, और इसमें सबसे पह पहली भार्टियों थी, कॉस्ट्यूम डिजाइनर भानु अथिया, जन्होंने साल 1983 में आई, फिल्म गांधी के लिए जॉन मोलो के साथ मिलकर कॉस्ट्यूम डिजाइन किया था, और इस कैटिगरी में उन्हें यह सम्मान मिला था, दूसरा नाम आप लोगोंने सना होगा स सत्यजीत रे, दूसरे भारतिय थे, जिन्हें ऑसकर अवर्ड से सम्मानित किया गया था, उन्हें और रेरी, लाइफटाइम अचेमेंट का अवसकार अवर्ड दिया गया था, हाला कि अवर्ड लेने वो नहीं पहुंचे थे, जिसके बाद उनके कोलकाता भिजबा दिया ग सिंग, कैटेगरी का ओसकर रेसुल, फुक की कुट्टी को आप देखेंगे, फुरुसकार दिया गया था, और इस फिल्म ने तीन ओसकर अवर्ड जीते थे, इसमें आप देखेंगे, एर रह्मान का नाम भी सामिल है, और इसी मूवी में, यह आप देखेंगे, इसलम मिलिनियर में, दूसरा अवर्ड था, यह, म्यूजिक और सौंग देने वाले एर रहमान को दिया गया था, और उन्हें बेस्ट म्यूजिक कैटिगरी में, ओसकर अवर्ड से सम्मानित किया गया था, और इस फिल्म का पॉपूलर गाना था, जै हो, को एर रहमान नहीं गया गुलजार इन्हें भी दिया गया था, फिल्म इस लम डॉग मिलिनियर में, जै हो, सौंग के गीतकार गुलजार को फिल्म का तीसरा ऑसकर अवर्ड मिला था, ऑसकर सेरीमनी में वह भी नहीं पहुंचे थे, जिसके बाद यह अवर्ड उनकी टीम ने ले लिया था, तो यह भी याद रखेगा, और इस तरह के अवर्ड के बारे में एक सामान जानकारी आपको होनी चाहिए, अगर आप लोग किसी एक्जाम की तैयारी कर रहें, तब तो आप लोगों से कुश्चन्स भी पूछा जा सकता है, और वैसे भी चर्चा हो रही है, तो मुझे लगा कि हमे झाल